नमस्कार दोस्तों, Sarkari Bharti में आपका स्वागत है। दोस्तों यूपीपीएससी का जो आर ओ ए आर ओ की वैकेंसी है, इसमें आने में कोई ज़्यादा देर नहीं है, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और जब आएगा, आप लोग इंतज़ार कर रहे होंगे, जब आएगा तब से तैयारी करें तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा आप लोगों के लिए। तो आप लोग पहले से ही तैयारी करते रहें। और इस वीडियो का मेन मकसद ये है कि यहाँ पे आपको बिल्कुल फ्री में जो सिलेबस है आर ओ ए आर ओ का, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग सारी चीज़ें जो है आपको बिल्कुल फ्री में यहाँ पे आपको तैयारी कराई जाएंगी, बिल्कुल फ्री में वीडियोस यहाँ पे आपको मिलेंगे। और साथ में अब जिन लोगों ने Telegram ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है, ठीक है, और डेली करंट अफेयर क्वीज़ के लिए और टेस्ट सीरीज़ के लिए हमारा Telegram ग्रुप ज्वाइन कर लो आप लोग। बाकी जीएस के जो सारे जो सिलेबस में जो वहाँ पे मेंशन होगा, ठीक है, उनके जो है वीडियोस जो है एक एक करके यहाँ पे बनाई जाएंगी और लोगों को बिल्कुल जो है ट्रेंडिंग वाइज जो चीज़ें पूछी जा सकती हैं उसके अकॉर्डिंग जो है वीडियो बनाई जाएंगी, उसमें क्वेश्चन आंसर्स होंगे, ठीक है। तो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो सकता है सारी वीडियोस। और यहाँ पे बिल्कुल अभी क्या होगा कि एक एक करके सारी वीडियोस आएंगे, ठीक है। तो इसके पहले हम जानेंगे इसके सिलेबस के बारे में, थोड़ा सा देख लेते हैं, ठीक है, सनसनी निगाह से। You UPPSC RO ARO का प्री और मेंस का दोनों सिलेबस है, थोड़ा सा अच्छे से आप लोग समझ लो। जो लोग जानते हैं वो भी देख लें, जो लोग नहीं जानते हैं वो भी एक बार देख लें, क्योंकि यूपीपी पी पीएससी में जो है क्या क्या सिलेबस है प्री मेंस में, ठीक है, किस तरह से एग्ज़ाम कितने घंटे का होता है, कितने नंबर का होता है, सारे सब कुछ यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, ठीक है। और जब आप लोग सिलेबस को अच्छे से समझे रहोगे तो जो है आसानी होगी आपको तैयारी करने में, ठीक है। तो यहाँ पे जो एग्ज़ाम्स होते हैं इसके आर ओ ए आर ओ के, वो ऑब्जेक्टिव टाइप के होते हैं, ठीक है। प्री की मैं बात करूँगा, अगर आपको पहला एग्ज़ाम देना है प्री का तो ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे वहाँ पे, ठीक है। और आपको टोटल दो पेपर मिलेंगे, जो कि मैं यहाँ पे नीचे यहाँ पे मैंने मेंशन किया हुआ है नंबर वाइज, मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है। जैसे पहला सामान्य अध्ययन, दूसरा जो है सामान्य हिंदी, ये दो पेपर मिलेंगे आपको, ठीक है। पहले पेपर में 140 प्रश्न होंगे, ठीक है, ये टोटल 140 नंबर के होंगे, जिसमें आपको दो घंटे का समय मिलेगा। और दूसरा पाली वाला पेपर होगा, जैसे फर्स्ट पेपर कंप्लीट हो गया, ठीक है, अब सेकंड पाली वाला जो पेपर होगा आपको 60 नंबर का होगा हिंदी का, ठीक है, वो भी 60 नंबर के होंगे, एक घंटे का समय इसमें मिलेगा। टोटल तीन घंटे आपको दिए जाएंगे। यहाँ पे जैसे ऊपर मैंने मेंशन किया हुआ, यहाँ पे मैंने एक टेबल के थ्रू आप लोगों को भी यहाँ पे एक तरह से बता दिया है कि पहला पेपर आपको 140, 140 अंकों का और 120 मिनट का टाइम जो है आपके पास रहेगा, ठीक है। और दूसरा जो है 60 का होगा और 60 मिनट का टाइम मिलेगा आपको। टोटल 200 नंबर का मेन क्या है कि प्री का एग्ज़ाम जो होगा आपका टोटल 200 नंबर का होगा, ठीक है।
इसमें जो है एक बटा तीन का माइनस मार्किंग भी होता है और जो है इसको बड़ा ध्यान से देखिएगा आप लोग। अच्छा, आर ओ आर ओ की जो मेन एग्ज़ाम जो होता है वो ऑब्जेक्टिव प्लस रिटन दोनों होता है, लाइक बहुविकल्पी और लिखने वाला दोनों होता है, ठीक है। और इसमें जो है तीन विषय से प्रश्न पूछे जाते हैं, तीन विषय कह सकते हैं, तीन एग्ज़ाम्स होंगे इसमें आपको, ठीक है। और पूरी परीक्षा तीनों भागों को मिलाकर होता है, ठीक है। टोटल 400 नंबर का मेंस होता है, ठीक है, जो कि यहाँ पे मैंने मेंशन किया हुआ है सब कुछ। तो देखो क्या होता है, <clears throat> पहला जो होगा सामान्य अध्ययन होगा, जो प्री में सामान्य अध्ययन होता है वही सारे सिलेबस हैं, ठीक है। तो सामान्य अध्ययन जो है पहले प्री में क्या होता था, यहाँ पे देख सकते हो 140 नंबर का आता है, और मेंस में ये सामान्य अध्ययन जो है आपका 120 नंबर के हो जाएंगे, ठीक है। टोटल 120 नंबर आपको मिलेंगे, 120 जो है क्वेश्चंस होंगे, 120 नंबर और 120 मिनट का टाइम मिले, मिलेगा आपको, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ और मैं बता दूं, जो सेकंड पेपर होगा आपका हिंदी का, सामान्य हिंदी और प्रारूपण, जिसे चिट्ठी लिख, लिखना होता है गवर्नमेंट का, ठीक है, वो दो भागों में होगा। पहला 100 नंबर का होगा, दूसरा जो है 60 नंबर का। 100 नंबर में पारंपरिक पूरा डिस्क्रिप्शन मैंने अभी डिटेल्स मैंने नीचे लिया है कि वो क्या-क्या पूछे जाएंगे, वो चीज़ें मैंने लिखा हुआ है, डिस्कस करेंगे अभी, ठीक है। पारंपरिक होगा वो 100 नंबर के होते हैं, ठीक है, 100 क्वेश्चंस होते हैं, टोटल 100 नंबर का होता है, ठीक है। 150 मिनट आपको दिए जाते हैं। और सेकंड भाग जो होता है हिंदी का, सामान्य शब्दावली का होता है, जो 60 नंबर के होते हैं, 60 मार्क्स मिलते हैं आपको और 30 मिनट का टाइम दिया जाता है। और तीसरा जो हिंदी निबंध का आपको मिलेगा पेपर, उसमें तीन क्वेश्चंस होंगे, 120 जो है मार्क्स के होते हैं, 180 मिनट का टाइम मिलता है, जिसमें ऐसे आपको लिखा जाता है। तो मेंस वाला आप देख सकते हो कि 120 और 120 कितना हुआ, दो सौ चालीस, साठ, तीन सौ और चार सौ, ये 100 मिला के 400। तो इसी पे मेरिट बेस आपकी बनती है, ठीक है, निकलती है। तो 400 नंबर का ये हो गया। आप अच्छे से समझ लेते हैं पहले सिलेबस प्री का, सामान्य अध्ययन में क्या-क्या पूछे जाते हैं, ठीक है। इन सब की मैं तैयारी कराऊंगा आप लोगों को, आपको टेंशन लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। सारे ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस जो है, अगर आप लोग अच्छे से एक बार ट्रेंडिंग वाइज देख लेते हो तो मैक्सिमम क्वेश्चन जो है आपको यहाँ से मिल जाते हैं, जो है अच्छे मार्क्स पाने के लिए, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो भारत का इतिहास, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, भारतीय राजनीति, अर्थव्यवस्था और संस्कृति, भूगोल और भारत के प्राकृतिक संसाधन और विश्व भूगोल, जनसंख्या, पारिस्थितिकी और शहरीकरण, इसमें भारतीय संदर्भ में जो होता है, भारतीय कृषि, वाणिज्य और व्यापार, सामान्य विज्ञान और राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व, जो कि करंट अफेयर की घटनाएं जो होती हैं, विशेष ज्ञान के बारे में उत्तर प्रदेश की शिक्षा और यूपी स्पेशल जो होता है, संस्कृति, कृषि, उद्योग, व्यापार, रहन सहन और सामाजिक परंपरा, इन सबसे जो है क्वेश्चंस आपको सामान्य अध्ययन में प्री में पूछे जाएंगे पहले पेपर में, ठीक है। अच्छा, सेकेंड पेपर की मैं बात करूँ तो सेकेंड पेपर में आपको जो हिंदी का मिलेगा साठ नंबर का, ये तो आपको एक सौ चालीस नंबर का मिल गया प्री वाला पहला जो है सामान्य अध्ययन का पेपर, दूसरा साठ नंबर का जो मिलेगा, क्योंकि टोटल दो सौ मार्क्स के हैं क्वेश्चंस, ठीक है, दो सौ मार्क्स के जो है आपको दो सौ अंक मिलेगा, ठीक है। तो साठ नंबर का जो हिंदी है उसमें आपको विलोम आएगा, विलोम शब्द निर्माण में वाक्य और सुधार, एक शब्द प्रतिस्थापन, सम्मान उपयोग और समान प्रकृति प्रकृति के शब्द विशेषण, समानार्थी शब्द, इस टाइप इस ये जो है चीज़ें आएंगी, जो मैं अच्छे से आ, मैं आपको पूरा एक प्लेलिस्ट बनाऊंगा, उसमें आप देख लीजिएगा पूरा एक एक करके कि इसी चैनल पे जो है आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट जो है बिल्कुल तैयारी कराई जाएगी, ठीक है। आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। इसमें आर ओ आर ओ पे ज़्यादा फोकस रहता है, ये वाला चैनल जो है हमारा, ठीक है। तो अगर आप आर ओ आर ओ की तैयारी कर, कर करना चाह रहे हैं बिल्कुल फ्री में, पूरा स्ट्रेटजी वाइज, प्लान वाइज, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, ठीक है। यहाँ पे बिल्कुल आपको फ्री में करंट अफेयर Telegram ग्रुप पे शेयर किए जाते हैं, ठीक है, और वीडियोस भी शेयर किए जाते हैं, और साथ में टेस्ट सीरीज सब कुछ बिल्कुल फ्री में Telegram पे मिलेगा। और यहाँ पे जीएस और सामान्य अध्ययन के जितने भी जो है आपके चैप्टर वाइज हैं और सब्जेक्ट वाइज हैं, यहाँ पे बिल्कुल फ्री में वीडियोज़ मिलेंगी, ठीक है। इसलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है। तो ये मेंस मेंस की मैं बात करूँ तो मेंस में अब वो एक सौ चालीस का था प्री वाला सामान्य अध्ययन, अब ये एक सौ बीस का है, ठीक है, एक सौ बीस नंबर के। एक सौ बीस में सेम वही चीज़ें पूछी जाएंगी जो प्री में है, जो कि यहाँ पे मैंने मेंशन किया हुआ है, जो अभी भी मैंने पढ़ के आपको बताया है, सेम यही चीज़ें यहाँ पे मेंशन होंगी, ठीक है। अच्छा, हिंदी के लिए जो मैंने बताया था आपको दो खंड में बटेगा, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है आ, हिंदी में पहला खंड वाला जो चीज़ें हैं, जैसे आप देख लो हिंदी में सामान्य सामान्य हिंदी और प्रारूपण की मैं बात करूं तो यहाँ पे आप देख सकते हो किसी दिए गए मार्ग का शीर्षक, संक्षेप और रेखांकित भागों की व्याख्या किसी दिए गए सरकारी पत्र पत्राचार के सारणीबद्ध रूप में लिखना होता है, जो जैसे आधिकारिक, अर्ध आधिकारिक पत्र, कार्य, कार्यालय ज्ञापन, ज्ञापन परिपत्र, विज्ञप्ति और जो है एनोटेशन और रिपोर्ट, अनुस्मारक, परिभाषा, शब्दावली, प्रशासनिक और वाणिज्यिक, अंग्रेजी से हिंदी में जो है अनुवाद करना होता है, पांच शब्द हिंदी से अंग्रेजी में अनुवाद करना होता है, और मुहावरे और वाक्यांश, और साथ में आपको कंप्यूटर का नॉलेज जो है होना चाहिए। तो वही सारी चीज़ें हैं जो यहाँ पे मेंशन है। भाग वन में ये चीज़ें आ जाएंगी, मुहावरे, कंप्यूटर का। और भाग टू में जो आती है वो है विलोम शब्द और रचना में सुधार, छह वाक्य, कई शब्दों के जैसे अनेकार्थी शब्द वाला जो होता है, ठीक है, एक शब्द के जो है कई अर्थ वाले, समान उपयोग और समान प्रकृति के छंद आते हैं, संज्ञा और विशेषण से व्युत्पन्न शब्द, ठीक है। तो ये चीज़ें जो है आपको भाग वन भाग टू में दो पेपर मिलेंगे आपको, ठीक है, हिंदी के दो पेपर मिलेंगे आपको और सामान्य अध्ययन के एक पेपर मिलेंगे, ठीक है। अब आते हैं जो निबंध का आता है, ठीक है। निबंध आपको लिखना होता है, जो कि आप देख सकते हो कि 120 नंबर के होते हैं, ठीक है, टोटल 120 नंबर के होते हैं। और शब्द सीमा जो है यहाँ पे देख सकते हैं 60 लिखा हुआ है, ठीक है। तो आपको मैं आपको बता दूं, जो निबंध आते हैं, जो टॉपिक है साहित्य और संस्कृति, सामाजिक क्षेत्र, राजनीतिक क्षेत्र पे आप लिख सकते हैं। दूसरा विज्ञान, पारिस्थितिकी और प्रौद्योगिकी, आर्थिक क्षेत्र, कृषि और वाणिज्य पे लिख सकते हैं। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाएं, प्राकृतिक आपदाएं, पृथ्वी की जैसे ठोकर, चक्रवात, भूकंप, बाढ़, सूखा आदि, राष्ट्रीय विभाग की योजनाएं, इन सब पे जो है आप निबंध लिख सकते हैं। तो बेसिकली क्या है कि जो लिखने वाला आपका यहाँ पे मेंस में जो आपको एक नया एक तरह से कह सकते हैं फाइट आपको देखने को मिलेगा, वो है एसे का, ठीक है। और एसे में इन इन जो तीन टॉपिक्स मैंने आपको बताए हैं, ठीक है, इन तीनों टॉपिक्स पे आपको अच्छे से एसे तैयार करना होगा। अगर आप अच्छे से लिखना आ, लिख लेते हो बढ़िया से तो अच्छा नंबर आप पा सकते हो, ठीक है। बाकी तो आपके जो प्री और मेंस वाला जो आपका जीएस वाला पेपर है आपका सामान्य अध्ययन का, उसमें ऑब्जेक्टिव वाइज क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और आपको अगर आप चाहते हैं तो देखो क्या होता है कि अब मान के चलो कि इसका नोटिफिकेशन बहुत जल्दी जारी होने वाला है, ठीक है, और दिसंबर तक इसका एग्ज़ाम भी होने की संभावना है, ठीक है, प्री वाली, ठीक है। तो ये क्या होता है कि आप लोग पहले से तैयारी करो, किताबें जो है मोटी मोटी अगर आप पढ़ोगे पूरा जैसे यूपीएससी लेवल का, तो उतना नहीं जाना है मेरे हिसाब से। अगर समय है तो आप पढ़ सकते हो मेरे हिसाब से। अगर आप ऑब्जेक्टिव वाइज क्वेश्चंस आप अच्छे से पढ़ो, जैसे लूसेंट ले लिए, घटना चक्र ले लिए, ये सारे बुक्स जीएस की मैं बात करूँ, ठीक है, तो बहुत वन लाइनर क्वेश्चन ले लिए तो इतना इनफ है, ठीक है, इसके लिए। और करंट अफेयर के लिए कोई मैगजीन ले लो, ठीक है। तो ये चीज़ें जो है आप अच्छे से आप पढ़ाई कर सकते हो, ये आप किताबों की मैं बात करूँ। लेकिन जो मैं वीडियो यहाँ पे डालूँगा ये सभी चीज़ें आपको जो है ट्रेंड वाइज दिखेंगी, जो पिछले सालों में बार बार पूछे गए हैं वो भी वहाँ पे अपडेट करेंगे क्वेश्चंस को, ठीक है। तो आप बिल्कुल फ्री में यहाँ पे तैयारी कर सकते हो। अगर आपके पास बुक्स नहीं खरीदना चाहते हो, वीडियो देख के पढ़ना चाहते हो, अच्छी तरीके से तैयारी करना चाहते हो, डेली बेसिस पे करंट अफेयर, क्वीज, ये सारी चीज़ें जो है टेस्ट सीरीज सॉल्व करना चाहते हो तो Telegram ग्रुप ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। तो इस वीडियो में यही है, यही तक है, ठीक है। ये सारी चीज़ें जो अच्छे से आप समझ गए होंगे, ठीक है। बाकी मेन जो है नोटिफिकेशन आएगा तो वहाँ पे सेम यही सारी चीज़ें होंगी और इसका सिलेबस कोई ज़्यादा चेंज होता नहीं है, ठीक है। थोड़ा इलाहाबाद हाई कोर्ट का आर ओ आर ओ वाला भी सेम सेम है, लेकिन वहाँ पे एक ही होता है, वन डे एग्ज़ाम होता है, उसको PRE+MAINS सबको जो भी मानना है मान सकते हैं, ठीक है। तो ये है UPPSC का सिलेबस आर ओ आर ओ का। और ये चीज़ें अभी तो मैं कुछ सालों से लगातार देख रहा हूँ कि मतलब ठीक ठाक वैकेंसी चली आ रही हैं, आती आई हैं, लेकिन हमेशा ये वैकेंसीज जो है नहीं आती हैं मेरे हिसाब से। बाकी आप लोग तैयारी अच्छे से जम के करो और जो है वैकेंसी अब तो लगातार आ ही रही हैं और उम्मीद है कि लगातार आएंगे भी, ठीक है। तो आप लोग तैयारी करो और अच्छे से तैयारी करोगे तो सफल हो जाओगे। इसके लिए जो है आप मिनिमम जो है कम से कम चार से पाँच घंटे अच्छे से आप लोग पढ़ो, डेली बेसिस पे पढ़ो, पाँच घंटे निकाल के कम से कम पढ़ो अच्छे से। और आप जीएस जो है कंटिन्यूसली आप लोग रखो, रिवीजन करो, ठीक है। आप लोगों को मैं संडे संडे जो है रिवीजन भी कराऊंगा, ठीक है, अपने इसी चैनल पे, ठीक है। ऑब्जेक्टिव वाइज क्वेश्चंस होंगे, ठीक है, आप लोग ज्वाइन करना और डेली बेसिस पे वीडियोस आएंगी आप लोगों को जो है हर एक सब्जेक्ट से मैं तैयारी कराऊंगा, ठीक है। ट्रेंड वाइज जो भी होगी और जो है जो जो इंपॉर्टेंट्स होंगे ये सब जितने भी यहाँ पे आप देखे हो, यहाँ पे जो मेंशन है यहाँ पे देख सकते हो, ये इन सब की आपकी पूरी तैयारी होगी। साथ में हिंदी की भी होगी, हिंदी में जितने भी आपको क्वेश्चंस यहाँ पे सिलेबस है, ठीक है, उन सब के अकॉर्डिंग जो है हिंदी की भी तैयारी मैं आपको कराऊंगा, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नहीं करे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आपको बिल्कुल मुफ्त में आर ओ आर ओ की पूरा सपोर्ट मिलेगा, आपको फ्री में तैयारी कराऊंगा। Telegram ग्रुप ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो से मैं एक प्लेलिस्ट बना दूंगा, ठीक है। उस प्लेलिस्ट में जैसे जो लोग अगर नहीं देख पाएंगे, जैसे मैं वीडियोस यहाँ पे डालता हूँ या फिर लाइव आता हूँ नहीं देख पाते, तो प्लेलिस्ट में भी जाके आप देख सकते हो, ठीक है। इसमें कोई दिक्कत है नहीं, हमेशा वीडियोस वहाँ पे पड़ी रहेगी, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। अगर कुछ क्वेरी या फिर कुछ सजेशन आप देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स के अंदर आप जो है अपना जो है कमेंट छोड़ सकते हैं, मैं आपको आपके कमेंट का रिप्लाई मैं दे दूंगा और जिस हिसाब से जो भी रिक्वायरमेंट होगी उसको मैं फुलफिल कर दूंगा, ठीक है। तो आप निश्चिंत रहो, आपका जो है एक रुपये नहीं लगने वाला है, फ्री ऑफ कॉस्ट तैयारी यहाँ पे होने वाली है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.